इस वीडियो में हम देखेंगे ather rizta के इंटरनल frame स्ट्रक्चर्स, काफी इंटरेस्टिंग चेंजेस हैं यहाँ पे, कुछ हिडन एरो फीचर्स, उनके पास्ट design, हेडलाइट के कंपोनेंट्स और कुछ थॉट्स हेलमेट के ऊपर जो मैं आपको कहूंगा। डिस्क्लेमर दे दूं, ये वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है, पर ather ने मुझे जरूर फ्लाई आउट किया इवेंट को। मैं जस्ट एक फैन हूँ एंड ऑफकोर्स मेरा channel engineering and science focused है, तो उसी के आसपास इसका कवरेज होगा। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ये frame डिफरेंस की, राइट। इनके पास एक काफी इंटरेस्टिंग, इन्होंने एक प्रेजेंटेशन के टाइम ये दिखाया था, जहां पे आप फर्स्ट में 450X का frame और ये इंटरनल स्ट्रक्चर देख सकते हो और नेक्स्ट में rizta का इंटरनल frame और स्ट्रक्चर। अभी इंटरेस्टिंग है, जब आप क्विकली फ्लिप करो इन दोनों में तो काफी चीजें सेम लगती है, काफी चीजें बदल गई है। हम स्टार्ट करेंगे battery फ्लोर के ऊपर। अब ather के लोग कह रहे थे कि battery सेम ही है दोनों में, तो जो battery कंस्ट्रक्शन है सेम ही है, पर हम क्विकली फ्लिप करें इसमें तो आपको दिखेगा battery के ऊपर कोई स्ट्रक्चर है rizta के केस में, पता नहीं है क्या है, बट हाँ इस एक्सरे डायग्राम्स में थोड़ा डिफरेंस दिख रहा है यहाँ पे। पर अगर मैं आपको वो रियल वाला जो उन्होंने frame दिखाया था उनके इवेंट में वो दिखाऊं तो आप देखोगे वहां पे नहीं दिख रहा है ये एलिवेटेड फ्लोर जैसा कुछ, तो इंटरेस्टिंग है। इसी के साथ एक हिडन एरो फीचर की बात कर लेते हैं, ये शायद 450X पे भी है। अगर आप व्हील के जस्ट पीछे देखो तो जहां पे वो, वो एलिमेंट एड एंड होते हैं वहां आप देखोगे थोड़े एयर स्कूप्स जैसे कुछ तो है। तो ये मोस्ट लाइकली जब हवा उस उधर आ रही है तो थोड़ा बहुत इसमें डाइवर्ट कर रहे हैं और ये नीचे फ्लो होता है battery फ्लोर के पास and then straight out flow होता है जहां पे battery के फिन्स है। ये battery को पैसिवली कूल करने के लिए, अगर मैं आपको एक नेकेड battery दिखाऊं जो वहां पे थे डिस्प्ले पे, तो आप देखोगे नीचे के फिन्स है स्ट्रेट प्लस आगे भी थोड़े फिन्स है। तो ये एक इंटरेस्टिंग एरो फीचर है इस स्कूटर का। और कुछ लोग ये भी कहेंगे कि आगे भी है कुछ तो ऐसा गोल एयर डक्ट जैसा, वो एयर डक्ट नहीं है, वो ऑफकोर्स एक design एलिमेंट है, प्लस उनका जो कुछ एक एक्सेसरी है वो जो हम लगाते हैं ना स्टील का प्रोटेक्शन बाहर गिरा तो गाड़ी, उसके लिए है वो, तो उनका कस्टम कोई एक्सेसरी उस, उस पे, उसके ऊपर लगेगा। तो ये आए हम battery battery के ऊपर जो सेम है एस फोर फिफ्टी एक्स। अगली हम बात करेंगे frame के ऊपर, और ये काफी सब्सटेंशियल चेंज है। ऑल्दो नीचे का हम कह सकते हैं कि सेम ही रहा है और ऊपर के बदल रहे हैं, बट स्टिल काफी चेंजेस है और सबसे सिग्निफिकेंट चेंज है ये frame. 450X पे अगर आपको दिखाऊं, 450X का भी एक निकेड frame था वहां पे, तो आप देख सकते हो, आपको देख के ही पता चलता है कि एक एल्यूमिनियम कास्टेड frame है, यानी कि एल्यूमिनियम को मेल्ट करके इस पूरे frame को सिंगल पीस में बनाया है। तो ये ऑफकोर्स एक बहुत स्टडी और बहुत टाइट या बहुत स्टिफ frame होगा। एंड ather 450X एक परफॉर्मेंस स्कूटर है, तो वो सब एलिमेंट्स वो एक्सपेक्ट भी करेंगे उस स्कूटर के ऊपर। पर अगर हम rizta को देखें तो ये तो कास्टेड नहीं लग रहा है, ये ट्यूब्स को वेल्ड करके बनाया साथ में। अब ये ट्यूब्स स्टील के है या किसके, I am not sure, शायद स्टील के ही हो। और अब देखोगे वो पूरा frame काफी लंबा है, ये पूरा लोड जो है ये पॉइंट्स लेंगे एंड ये लोग ने अब तक नहीं बताया कि क्या वेट के लिए रेटेड है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जितना बड़ा सीट है उसका, ये ट्रिपल क्वाड्रुपल लोग ज़रूर चलाने वाले हैं स्पेशली गाँव और कॉलेजेस में। तो I hope वो ज़्यादा बहुत ज़्यादा हो बट काफ़ी इंटरेस्टिंग स्ट्रक्चर है इस पूरे frame का। आप देखो कि काफ़ी फ्लैट भी है frame मतलब 450 की तरह एंगल्ड नहीं है एग्रेसिवली ये उनके design फिलोसॉफी में हम आगे देखेंगे ऐसा क्यों है। हम बात करेंगे मोटर के बारे में। अगेन ather के लोग कह रहे थे कि मोटर भी सेम ही है दोनों में। आप देख सकते हो वही सेम वो यूज़ कर रहे हैं गियर डाउन यानी कि मोटर डायरेक्टली व्हील को कनेक्टेड नहीं है, वो फिर एक बड़े व्हील को कनेक्टेड है जिसकी छोटे व्हील के थ्रू वो टू स्टेप रिडक्शन हो रहा है। अब इसके होने के मल्टीपल रीजंस है, इसी के कारण आवाज़ भी आता है वो वो करके जो ather का आता है क्लासिक वो इसी के कारण आता है। इसके मल्टीपल रीजंस है, मैंने इंटरव्यू किया था उनके सीटीओ को, स्वप्निल को, कुछ टाइम पहले वीडियो मिलेगा आपको चैनल पे, जहाँ पे मल्टीपल रीजंस लिस्ट करता है, जैसे balance and high RPM motors tend to be cheaper तो बेटर कि हम हाई आरपीएम ले एंड then उन्हें गियर डाउन करें। प्लस काफ़ी और रीजंस है, वो चाहते हैं कि नॉइज़ वगैरह हो। अभी एक इंटरेस्टिंग चीज़ मेरे को मतलब मैं अभी भी कंफ्यूज हूँ कि आप देखोगे मोटर के ऊपर फिन्स है राइट वो ऑफकोर्स मोटर को कूल करने के लिए बट वो हवा सर्कुलेट कैसे हो रही है उसके आसपास? मैंने पीछे से कैमरा वगैरह डाला था अंदर देखने के लिए, हवा कहाँ जा रही है बट नहीं समझ में आ रहा था। इसलिए क्योंकि अगर आप 450x देखो तो उनका जहाँ आगे के वो छोटे जो स्ट्रक्चरल एलिमेंट स्टिक आउट हो रहे हैं, उसके नीचे होल है जहाँ पे एक फ़ैन है तो अगर मोटर बहुत ही गर्म होता है पैसिव एयर नहीं मिल रहा है then वो फ़ैन किक इन कर सकता है। बट यहाँ वो कहाँ से ले रहा है नहीं समझा। शायद वो मोटर या मोटर नहीं सॉरी सीट के नीचे जो छोटे गैप्स है, उसमें शायद कोई डक जैसा बना हो बट ये आगे ही पता चलेगा जैसे ही कोई खोलता है फ्यूचर में। मोटर जो है, वो महाले का मोटर है M A H L E ये इंडिया में बनता है ather खुद का मोटर नहीं है। अब महाले बहुत रेप्यूटेड ब्रांड है, अगर आप फार्मूला वन वगैरह देखते हो तो वहाँ पे वो कंपोनेंट सप्लाई करते हैं। मैं एक बहुत बड़ा फरारी फ़ैन हूँ, अगर कोई, मुझे नहीं पता कितने एफ़ वन फ़ैन है मेरे कम्युनिटी ऑडियंस में बट हाँ ये साल अगले साल मैं फरारी को सपोर्ट कर रहा हूँ एंड ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स में हम ऑडी को खुद को कुर्बान करेंगे। एनीवेज मोटर का वो देखना होगा कैसे पैसिवली कूल करता है खुद को। एक और आगे इंटरेस्टिंग चीज़ अगर आप देखो व्हील के ऊपर ऑफकोर्स कैलिपर्स चेंज हो गए ब्रेक साइज़ बट अब देखो तो व्हील स्पीड सेंसर है इसके ऊपर, ये उनका नया जो स्किड कंट्रोल वो इंप्लीमेंट कर रहे हैं kind of implementation of traction control मतलब अगर दोनों व्हील्स अलग स्पीड के ऊपर घूम रहे हैं मतलब पीछे का व्हील स्किड कर रहा है राइट अगर आप नॉर्मली जा रहे हो तो दोनों व्हील्स का स्पीड सिमिलर होना चाहिए सेम होना चाहिए। बट अगर पीछे का व्हील ज़्यादा तेज से घूम रहा है, इसका मतलब स्किड कर रहे हो सरफेस के ऊपर तो वो एल्गोरिथम्स इंप्लीमेंट किए करेक्ट करने के लिए उसको। तो एक काइंड ऑफ़ ट्रैक्शन कंट्रोल हुआ। वहाँ पे एक काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रेजेंटेशन था उनका, जो है अर्ली design के ऊपर। और अगर आप ये अर्ली एक्सप्रेशन देखो तो ये काफ़ी शार्प शार्प सा है राइट I mean 450X का kind of design philosophy sharp not soft but फिर वो design थीम्स पे जाए अगेन स्टिल शार्प थोड़ा बहुत साइबर ट्रकिश वाला फील आ रहा है इस पे राइट एंड then वो एक और स्लाइड है फाइनल कॉन्सेप्ट्स का। इसमें अगर आप देखो तो अगेन वो साइबर ट्रक वाला design फिलोसॉफी हमें दिख रहा है। वो अभी स्लोली स्लोली सॉफ्ट पे मूव कर रहे हैं। उनका वही थीम था कि स्कूटर में वो सॉफ्ट फीलिंग होनी चाहिए, slow soft calm feeling, not वो 450X वाला aggressive stance, right. And then उन्होंने ये कॉन्सेप्ट सिलेक्ट किया फाइनली। फिर ये थ्री डी मॉडल बनाया एंड then ये फर्स्ट पीओसी यानी प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट। यहाँ पे वो कह रहे थे कि उन्हें इशू आया कि बहुत लंबी थी सीट, अनकंफर्टेबल होने लगी थी, स्लाइड्स हो स्लाइड हो रहे थे। Then उन्होंने सीट सीट थोड़ी शॉर्टर की। ये है तीन कॉन्सेप्ट्स उनके सीट्स के जो वो एक्सप्लोर कर रहे थे। ये रहा पेंटेड पीओसी और ये फाइनल वन जो उन्होंने सिलेक्ट किया। उन्होंने हेडलैम्प का भी design दिखा कि क्या क्या पार्ट्स है, आउटर लेंस, बेजल, वो डीआर, उसके डीआरएल्स वगैरह आप सेपरेट अगर आप वो देखो तो तीन एलिमेंट्स है, एक है लो बीम और दो हाई बीम पे चलते हैं, तो वो ऐसे तीन लेंस रिफ्लेक्टर्स है अंदर एंड साइड में डीआरएल्स और इंडिकेटर्स। काफी स्मार्ट दिखते हैं मेरे हिसाब से, तो मेरा टेस्ट तो सूट करता ही है। हेलमेट की बात कर लेते हैं, पंद्रह हजार का हेलमेट, सोलह हजार का हेलमेट जो भी है, अर्ली प्राइस तेरह हजार। अब अगर ऑफकोर्स हम प्राइस पे डिबेट कर सकते हैं, बट अगर मैं जस्ट प्रोडक्ट को देखूं तो मैंने पहन के देखा एक प्रोटोटाइप, ऑडियो काफी अच्छा था, बहुत हैवी बेस नहीं था बट था लो एंड में, लाइक you could feel था बेस था मतलब ऐसे, राइट। क्योंकि आप एक्सपेक्ट करोगे हेलमेट में हॉलो होना चाहिए ऑडियो, बट नहीं, ऑडियो का क्वालिटी काफी अच्छा है। But at the same time मेरे को बाहर की चीजें भी सुनाई दे रही थी, हेलमेट के बाहर जो लोग बोल रहे हैं वो, ऑफकोर्स वो मेरे वॉल्यूम पे डिपेंड है, बट ये काफी इंटरेस्टिंग लगा। अब तक कंफर्म नहीं है कि इसमें इंटरकॉम वगैरह है कि नहीं, दो डिफरेंट डिवाइस के बीच में या दो डिफरेंट स्कूटर्स के बीच में, वो देखना होगा। बट हाँ, हेलमेट तो काफी अच्छा लगा मेरे को बिल्ड वाइज। मेरे को ये एरो फीचर्स अच्छे लगे, आगे स्कूप्स वगैरह हवा के, बट हाँ ऑफकोर्स प्राइस थोड़ी ज्यादा है, बट then क्या यही था। उसके बजाय भी कुछ कूल कूल चीजें थे वहाँ पे, बट हाँ स्कूटर इंटरेस्टिंग है काफी, enginerring भी काफी। Thank you.